गोंद्य जिला राकमपा की और से सांसर प्रफुल पटेल की उपस्तिती में नमान महाविद्ध्याले सभागार में पार्टी पददिकारियों एवं कारेकर्तों की बैठक कायुजिन किया गया इस सबस्तित पर बोलते हुए सांसर प्रफुल पटेल ने कहा कि किसी की शक्ती कभी भी स्थाई नहीं होती वह आती जाती रहती है सत्ता में हो या नहीं पार्टी के पददिकारियों कारिकरताओं को हमेशा जनहित के कारिकरते रहना चाहिए कारिकरताओं को लोगों की बाधाओं को जानना चाहिए और उन्हें हल करने का प्रयास करना चाहिए पटेल ने जोर देकर कहा कि पार्टी के मिशन नीतियों लागू होने विकास कारियों को कारी करताओं द्वारा अंजाम दिया जाना चाहिए प्रफुल पटेल ने कहा कि राकमपा के माध्यम से गोंदिया भंडारा जिले में कई विकास कारी हुए हैं में इन दोनों जिलों के सरवांगिन विकास के लिए हमीशा प्रतिबद हूँ। राकमपा ने शुरू से ही सत्ता से ज्यादा जनहित को प्रात्मिक्ता दी है। अधिकारी और कारेकरताओं को जनहित के कारे करने के लिए सदेव तत्पर रहना चाहिए। कैमरा परसन राजकुमा मोहड के साथ अभिशेक पांसी बीसी न्यूस नाथपूर।